गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं कि pradhanmantri awash yojana शहरी, जिसमें कि आप आवेदन किस प्रकार से कर सकते हैं और आवेदन दे करके आप कैसे एक लाख बीस हज़ार ले सकते हैं। तो दोस्तों video में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा और चैनल पर नया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे नए एवं लेटेस्ट video का इन्फॉर्मेशन आपको मिलते रहे। क्योंकि यहाँ पे दोस्तों दो परसेंट लोग ही चैनल को सब्सक्राइब किए हुए हैं, बाकी अंठानवे परसेंट लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं। तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे आ जाना है P M A Y M I S dot government dot in पे। ये वेबसाइट इनका जैसे ही खुलेगा तो आपको कुछ इस प्रकार का लुक दिखाई देगा, जिसमें आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं सर्च बेनिफिशरी सिटीजन डैशबोर्ड यहाँ पे शो कर रहा है। तो सिटीजन असाइनमेंट में आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन वाला ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे सिटीजन अप्लाई now पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं से चेक आधार करने के लिए यहाँ पे बताया जा रहा है। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि आप pradhan awas yojana लेने के लायक हैं या नहीं। यहाँ पे आपके पास जो भी है आधार कार्ड, वर्चुअल आईडी यहाँ पे आपको डाल देना है। तो यहाँ पे हम अपना आधार कार्ड आपको डाल के दिखा देते हैं। यहाँ पे आधार कार्ड डालने के बाद आपको यहाँ पे सेम नाम डालना है, यहाँ पे जो आपके आधार कार्ड पे है। तो यहाँ पे हम चलिए नाम आपको डाल के दिखा देते हैं। उनके बाद हम यहाँ पे आपको क्या करेंगे, नीचे टर्म्स एंड कंडीशन दिया गया उसको यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो कि ओटीपी आपके आधार से लॉगिन वाले मोबाइल पे जाएगा, जो कि आधार से रजिस्टर्ड होगा, उस नंबर पे आपको यहाँ पे जाएगा। तो यहाँ पे चेक वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सर्चिंग लेगा। सर्चिंग लेने के बाद आपके सामने इसका इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको कि यहाँ पे देख सकते हैं अब आपका यहाँ पे पूरा फॉर्म खुल चुका है। यहाँ पे आपको अब क्या करना है, स्टेट नाम डालना है। यहाँ पे स्टेट जैसे ही सेलेक्ट कर लेंगे तो उनके बाद यहाँ पे जस्ट सामने आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। रिफ्रेश होने के बाद आपको यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सिटी नेम सेलेक्ट कर लेना है। सिटी नेम जैसे ही सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं उनके बाद यहाँ पे क्या आप योजना क्षेत्र या विकास क्षेत्र से हैं, तो यहाँ पे यस नो आपको सेलेक्ट कर लेना है। वहाँ उनके बाद यहाँ पे योजना क्षेत्र आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपका परिवार के मुखिया का नाम डाल देना है। उनके बाद लिंग डाल देना है, मेल फीमेल। उनके बाद यहाँ पे पिता का नाम डाल देना है। उनके बाद एज डाल देना है ऑफ द फैमिली. यहाँ पे जो मुखिया है फैमिली के उसका यहाँ पे एज डाल देना है और उसी का नाम यहाँ पे आपको डालना है। उनके बाद यहाँ पे अस्थाई पता डाल देना है। अगर आपका अस्थाई पता और वर्तमान पता दोनों एक ही है तो आपको यहाँ पे सेम एज परमानेंट एड्रेस पे क्लिक कर लेना है, जिनसे आपको क्या होगा कि जो एड्रेस आपका अस्थाई है वही आपको वर्तमान वाला में भी फील हो जाएगा ऑटोमेटिक, उसको वहाँ पे लिखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो जो हम ऊपर सेलेक्ट किए हैं नीचे वो ऑटोमेटिक सेलेक्ट है। उनके बाद यहाँ पे क्या करना है, गली मोहल्ला के नाम में आपको अपने गांव का नाम डालना है। उनके बाद यहाँ पे भी आपको सेम डालना है।
उनके बाद आपको यहाँ पे पिन कोड डाल देना है, जो कि यहाँ पे भी आपको सेम पिन कोड टाइप करना है। तो यहाँ पे आपको इससे अच्छा होगा कि आप एक भाग फिल कर लीजिएगा परमानेंट एड्रेस, और यहाँ पे आपको सेम एज ए एड्रेस पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको क्या करना है, एक कोई सा भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जाएगा, जिसमें आपको passport, PAN card, voter ID card, driving licence, ration card, revenue authority certificate, bank passbook या बीपीएल कार्ड आपके पास होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको जो सबसे ज़्यादा आपको अच्छा लगता है, इसमें पैन कार्ड हर एक किसी के पास होता है, जो आपके पास उपलब्ध है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उनके बाद यहाँ पे आपको फैमिली का नाम लिख देना है। उनके बाद यहाँ पे आपको रिलेशन लिख देना है। उनके बाद यहाँ पे मेल फीमेल जो भी है वो आपको लिख देना है। लिखने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं, जब एक आदमी का हो जाता तो यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। ऐड न्यू पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको नया एक और भर सकते हैं। यहाँ पे हम मेन मेंबर का नाम नहीं डाले हैं, इसलिए यहाँ पे आपको अभी आप यहाँ पे नाम डालेंगे उसको यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसका यहाँ पे आप क्या प्रूफ इसमें लगाए हुए हैं, तो ये सेलेक्ट करने के बाद आपको रिलीजियन यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, कास्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। कास्ट में आपको यहाँ पे देख सकते हैं general, S C, S T, O B C आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। उनके बाद पास भारत कहीं भी अपना मकान है, यहाँ पे आपको नो करना है, क्योंकि अगर आप विकलांग हैं और आपके पास कोई मकान नहीं है, पूरे इंडिया में आपके नाम से कहीं मकान नहीं उपलब्ध होना चाहिए, तो आप अगर एक लाचार अवस्था में हैं तो ही आपको सरकार pradhanmantri awash yojana के लिए अप्रूव करेगी, अन्यथा आपको रिजेक्ट कर देगा। यहाँ पे देख सकते हैं मौजूदा मकान मालिकाना ब्यौरा, तो यहाँ पे अगर आपके पास जो रूम में आप रह रहे हैं उस रूम के बारे में आपको बताना है क्या वो आपका है या रेंट पे है या अदरवाइज आप उसमें रह रहे हैं। तो यहाँ पे डालने के बाद आपके पास जीविका में है, यहाँ पे बेगर, भिखारी, businessman, self employ, domestic worker, electrician, mechanic, farmer, यहाँ पे जो भी आपको इसमें आप चूज करेंगे उपजीविका वो आपको ऑक्यूपेशन में सेलेक्ट कर लेना। उनके बाद परिवार के औसिक मासिक आय आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, जो कि यहाँ पे रुपया में आपको लिखना रहता है। जो भी आपका इनकम है यहाँ पे एनुअल इनकम आपको डाल देना है। उनके बाद यहाँ पे I am accept वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जिसमें यहाँ पे लिखा है आपको कि इस मैं इस बात से पूर्णतः अवगत हूँ कि मेरे द्वारा दिए गए जानकारी का समावेश और अस्वीकार राज्य सरकार के द्वारा किया जाएगा। आवास और शहरी गरीबी उपशमन मंत्रालय भारत सरकार केवल इस प्रक्रिया में सहायता प्रदान करती है। के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिलअप कर लेना है। कैप्चा फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पे सुरक्षित वाले सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपके फॉर्म को सेव कर लिया जाएगा। सेव करने के बाद आपको यहाँ पे रिसिप्ट एक प्रिंट आउट आ जाएगा और यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आप इस योजना के लायक है या नहीं। अगर आपका यहाँ पे अप्रूव हो जाता है तो आप ये इस योजना का लाभ ले सकते हैं और आप अपना pradhanmantri awash yojana में घर बनवा सकते हैं। इससे पहले pradhanmantri awash yojana को दूसरे नाम से जाना जाता था, जो कि यहाँ पे इंदिरा गांधी आवास योजना के नाम से जाना जाता था। 2016 में ही इसे pradhanmantri awash yojana का नाम दे दिया गया है, जो कि पहले भी यहाँ पे कई बार आ चुका है और उसके बाद जो भी वहाँ पे उठा पाते हैं वो सभी pradhanmantri awash yojana का ही लाभ ले रहे हैं। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का यह वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल पर नया सब्सक्राइब कर लीजिए और जिसको नहीं मिला है pradhanmantri awash yojana वो इस फॉर्म को फिलअप करके अप्लाई ज़रूर कर ले।